आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
सो हमारा क्वेश्चन पूछ रहा है कि कोरल और zooxanthellae के बीच के इंटर रिलेशनशिप के बारे में पूछ रहा है। तो बेसिकली इसमें क्या है, हमारा zooxanthellae जो है वो क्या है, zooxanthellae जो है हमारा वो फोटोसिंथ फोटोसिंथेटिक एल्गी है, फोटोसिंथेटिक एल्गी है। तो ये क्या करता है, फ़ूड बनाता है। फोटोसिंथेसिस के बेसिस पे क्या बनता है, फ़ूड बनता है। आ, किसके हेल्प से, लाइट के हेल्प से। तो ये जो एल्गी है फोटोसिंथेटिक एल्गी, ये आ, आ, और ये जो कोरल है, तो ये दोनों आपस में क्या एक coral, coral and zooxanthellon xanthella जो है वो आपस में क्या एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बनाते हैं। तो ये कैसा रिलेशनशिप है, सिम्बायोटिक है। इसमें क्या होता है कि कोरल zooxanthellae को एक प्रोटेक्टिव एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है। कोरल zooxanthellae को क्या प्रोवाइड करा रहा है, प्रोटेक्टिव एनवायरनमेंट प्रोवाइड कर रहा है, प्रोटेक्टिव एनवायरनमेंट। और zooxanthellae क्या प्रोवाइड करा रहा है, zooxanthellae उसे फोटोसिंथेसिस से फूड प्रोवाइड करा रहा है। तो ये क्या हो रहा है, ये म्यूचुअल इनके बीच में जो रिलेशनशिप है वो म्यूचुअल है, दोनों को बेनिफिट हो रहा है। तो लेकिन ये जो सिम्बायोसिस है ये क्या है, एक फिजिकल सिम्बायोसिस है। मतलब अगर कोरल हट गया, zooxanthellae अगर अलग हट गया तो ये दोनों सरवाइव नहीं कर पाएँगे। लेकिन जब ये दोनों अटैच होंगे तो एक दूसरे को बेनिफिट करवाएँगे, सर्वाइवल रेट इनका हाई होगा। तो इस तरीके के सिम्बायोटिक रिलेशनशिप को क्या बोल रहे हैं, फिजियोलॉजिकल सिम्बायोसिस बोल रहे हैं हम लोग। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, फिजियोलॉजिकल सिम्बायोसिस, जो कि ऑप्शन डी है। Thank.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।